Bihar board matric परीक्षा 2024 के लिए samajik vigyan का महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्न। तो पहला प्रश्न है कि इनमें से कौन सा प्राकृतिक आपदा नहीं है? तो इनमें से कौन प्राकृतिक आपदा नहीं हो जाएगा? आपका ऑप्शन डी बिल्कुल सही है, प्राकृतिक आपदा आतंकवाद नहीं है। बाढ़ प्राकृतिक आपदा है, सूखा प्राकृतिक आपदा है, भूकंप प्राकृतिक आपदा है, लेकिन आतंकवाद प्राकृतिक आपदा नहीं है, जो कि प्रश्न में पूछा गया था इनमें से कौन सा प्राकृतिक आपदा नहीं है? तो आतंकवाद मानवीय आपदा है, प्राकृतिक नहीं है। वर्तमान में सबसे अधिक उपयोग देने वाला साधन कौन सा है? वर्तमान में सबसे अधिक उपयोग देने वाला साधन इसमें से हो जाएगा आपका मोबाइल, ऑप्शन नंबर सी सही है, मोबाइल। सामान्य संचार व्यवस्था को के बाधित होने का मुख्य कारण क्या है? केबल का टूट जाना, ऑप्शन ए सही है। सुदूर संवेदी उपग्रह रिमोट सेंसिंग उपग्रह का प्रयोग किस लिए होता है? तो दूर संचार के लिए, मौसम विज्ञान के लिए, संसाधन की खोज के लिए, इनमें सभी हो जाएगा, ऑप्शन डी सही है, इनमें सभी। संचार का सबसे लोकप्रिय साधन है सार्वजनिक टेलीफोन, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। वैकल्पिक संचार साधन इनमें से कौन नहीं है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, अंतरिक्ष। भारत में कितने प्रतिशत भूमि भूकंप संभावित है? तो छप्पन प्रतिशत, ऑप्शन नंबर बी सही है। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना कब और किसने की थी? राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना 1925 में के बी हेडगेवार ने किया था। बंकिम चंद्र ने किसे रचित किया है? बंकिम चंद्र ने किसे रचित किया है? तो राष्ट्रीय गीत, ऑप्शन नंबर बी सही है। रंपा विद्रोह कब हुआ था? रंपा विद्रोह हुआ था 1916 में, ऑप्शन ए सही है। जलियांवाला बाग हत्याकांड किस तिथि को हुआ था? जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था 13 अप्रैल 1919 को, ऑप्शन ए सही है। कांग्रेस पार्टी का लाहौर अधिवेशन कब हुआ था? कांग्रेस पार्टी का लाहौर अधिवेशन हुआ था उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में, ऑप्शन डी सही है। जलियांवाला बाग हत्याकांड के उपरांत किसका गठन किया गया था? तो डी सही है। हैंड सूरत विभाजन कब हुआ था? सूरत विभाजन हुआ था 1907 ईस्वी में, ऑप्शन ए सही है। वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किस किसान आंदोलन के दौरान दी गई थी? तो Bardoli. The Hindu Republic Army का गठन कब हुआ था?